स्टूडेंट, हमारे Sachchidanand learning channel में पुनः से आपका स्वागत है। इस वीडियो में आइए हम लोग चेक करते हैं कक्षा 11 के इंग्लिश का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का ये पार्ट 4। इसके पहले पार्ट 1, 2, 3 अपलोड किया गया हमारे द्वारा। यदि आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ा हुआ है, जाकर के चेक कर सकते हैं और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ अंग्रेजी कक्षा 11 के वार्षिक परीक्षा पेपर जो हुआ उसका हमने अपलोड किया अपने चैनल पर, जाकर के चेक करें, काफ़ी बेनिफिट होगा आपके एग्जाम की तैयारी के लिए। पार्ट 4 इसमें भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, draw a character sketch of Ranga. Ranga का चरित्र चित्रण बताना है हम लोगों को, रंगा का चरित्र चित्रण। तो आपके ये स्नैपशॉट सप्लीमेंट्री का थर्ड चैप्टर है रंगाज मैरिज, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। देखिए Ranga was the first boy of the village who was sent to Bangalore for study. तो रंगा पहला ऐसा लड़का था उस गांव का जो कि पहली दफ़ा वो बंगलोर भेजा गया था बाहर पढ़ने के लिए, वो भी अकाउंटेंट का लड़का था। He was the son of village accountant. वह गांव के जो लेखपाल था, अकाउंटेंट था, उसका लड़का था जो कि बंगलोर पहली दफ़ा भेजा गया था पढ़ने के लिए। उस ज़माने में अंग्रेजी का प्रचलन वहाँ पर उस गांव में कम थी। He was a very nice tempered fellow. वह जो है अच्छे स्वभाव का इंसान था जो रंगा था। And he was not proud of his ability. और उसके अंदर जो क्षमता थी, उसकी योग्यता थी, उसके प्रति उसे गर्व नहीं था, अपनी एबिलिटी के प्रति, योग्यता के प्रति। Everyone in the village was surprised to see that Ranga was the same as he had been before when he had left the village. तो जब वहाँ से बेंगलोर से पढ़ लिख करके वापस गांव आया, अपने घर आया, तो लोगों की भीड़ लग गई उसके दरवाजे पर और हर लोग तो यही आश्चर्यचकित में थे। उनको सरप्राइज इसीलिए था, अरे जब हम लोग इतने सालों पहले रंगा को जैसा देखा था वैसा अभी भी रंगा है, बदला बहुत खास नहीं है। तो Ranga was the same as he had been before when he had left the village. जब वह गांव को छोड़ा था उस समय तो वैसा ही अब भी है, उसमें बहुत ज़्यादा चेंजिंग नहीं आई है। He did not discard his culture. वो उसकी जो संस्कृति है उसको भी नहीं छोड़ा। And still wore sacred thread janewara on his chest. और जो अपने सीने पर, अपने गले में जो जनेऊर धागा पहनता है, थ्रेड पहनता है, वह आज भी पहना हुआ है। इसका मतलब वह अपनी धर्म, जाति, संस्कृति को नहीं भूला। ही रिस्पेक्ट्स his elders, अपने बड़ों का आज भी अभिवादन करता है। And also bent low to touch their feet. और बड़े ही श्रद्धा से, सम्मान से नीचे उनके चरणों में स्पर्श करता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था पहला। क्वेश्चन नंबर सेकंड आइए, what were the things buried with Tut's mummy.
And why, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके प्रोज का ये चैप्टर है, discovering Tut the saga continues, आपका ये चैप्टर 3 है प्रोज का, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो टूट्स की शव था, मम्मी था, वो जब मृत्यु हुआ था टूट का, तो उसके शव को दफन कर दिया गया और शव के साथ कौन कौन सी चीज़ें रखी गई थी, दफनाया गया था उसके बॉडी में, एंड why, और ऐसा क्यों किया गया था उसके शव के साथ कि तमाम वस्तुएं दफन की गई थी। देखें, with Tut's mummy the things as food, wine, gold rings, resins and bracelets were buried. तो जब टूट किंग जो टूट्स था, अपने परिवार का अंतिम शासक था, मरा था, उस वक्त जो है तमाम वस्तुएं उसके साथ दफन की गई थी, जैसे खाने की वस्तुएं, मदिरा, सोना, अंगूठियाँ, ये मुनक्के, रेजिन्स, ये किशमिशें एंड ब्रेसलेट्स और कंगने वेयर बरीड, ये दफना दिया गया। क्यों? Because according to the people of Egypt, क्योंकि वहाँ मिस्र के लोगों के अनुसार, इजिप्ट के लोगों के अनुसार, these things revive the man, ये जो चीज़ें होती है आदमी को पुनर्जीवित कर देती हैं, इसीलिए टूट्स के शरीर के साथ ये सब चीज़ें उसके शव के साथ दफन किया गया था। क्वेश्चन नंबर तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, what was the Garoghlanian tribe known for over the centuries. ये आपके सप्लीमेंट्री स्नैपशॉट का चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर आपका जो है summer of the beautiful white horse से दिया गया है। तो इसमें जो घरेलियन फैमिली है, गरोघेलेनियन जो ट्राइब है, कफीला है, कबीला, वो किस चीज़ के लिए शताब्दियों से जाना जाता है, over centuries, what kind of people were they, और वे किस प्रकार के लोग हुआ करते थे गरोघेलेनियन फैमिली के, जो वहाँ की जो कबीला था। तो देखें, the Garoghlanian tribe was known for their honesty. तो जो गरोघेलेनियन कबीला था, ट्राइब था, वो अपनी ईमानदारी के लिए विख्यात था, ईमानदारी के लिए जाना जाता था। Those people were poor and they also had no money, वे काफ़ी गरीब थे और उनके पास बहुत ज़्यादा पैसे नहीं हुआ करते थे। इस प्रकार के वो लोग हुआ करते थे गरोघेलेनियन का, जहाँ से ये मुराद और अरम उसी परिवार से बिलोंग करते थे। क्वेश्चन नंबर 4 देखें, why had the author come to visit Mrs Darling. ये एड्रेस चैप्टर का है जिसमें मार्ग मिनको जो आथर है इस चैप्टर की, वो आखिर उस पते पर मिसेस डार्लिंग के यहाँ आखिर क्यों आती हैं, क्यों आई थी उस पते पर। देखें, the authors Marg Minco had come to visit Mrs Darling because she wanted to see her mother's belongings after the war in Holland. जब हॉलैंड में उस वक्त विश्व युद्ध चल रहा था, तो जब विश्व युद्ध शांत हुआ तो उनके परिवार से संबंधित जो मार्ग मिनको हैं, उनकी मदर, उनके पेरेंट्स की जो तमाम वस्तुएं थी वहीं पर पड़ी रही हॉलैंड में। वहाँ एक उनकी जो जानी पहचानी औरत थी जिनका नाम मिसेस डार्लिंग था। तो the author's Mark Minko had come to visit Mrs Darling because she wanted to see her mother's belongings. क्योंकि वो जब युद्ध विश्व युद्ध शांत हुआ तो वो चाहती थी कि वो अपने मदर की उन तमाम वस्तुओं को जा कर के देखे, अपने आंखों से देखे कि कैसे हैं, किस प्रकार हैं, किस हालात में हैं, जो कि उनकी मदर उस पते को मार्कोनी स्ट्रीट 46 बताई थी, उस पते पर वो जाती हैं उन वस्तुओं को सिर्फ देखने के लिए। क्वेश्चन नंबर 5 देखें, what had happened to Sue, why did not she complain. तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये जो क्वेश्चन है, we are not afraid to die prose का सेकंड चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट। इसमें जो उसमें स्यू जो होती है, जब उस वक्त सफ़र करते हैं समुद्री सफ़र, वो लोग उस बोट से, उस सीप से, जहाज़ से जाते हैं समुद्री मार्ग से, तो तमाम बड़े बड़े तूफान आते हैं और आ करके उस सीप से टकरा जाते हैं और पानी भी अंदर जाने लगता है उस सीप में। और उसी डेंजर के दौरान जो है ना शिव के सिर में चोट लगता है। What had happened to Sue, Sue को आखिर क्या हुआ, और why did not she complain. तो लेकिन वह किसी से उस जहाज में अपने फादर से कहीं तक भी नहीं, ऐसा क्यों हुआ था। देखे, during the storm Sue had swollen badly, उसका जो सिर था उसका हेड हैड सोलन बैडली, तो उस वक्त उसको जख्म पहुंचा था जब एक खतरनाक जो लहर है टकराती है उनकी जहाज़ से, तो उस वक्त शिव के चोट आया था उसके सिर में काफ़ी और सूज गया था badly. Her eyes were also swollen, उसकी आंखें भी सूज गई थी। She had a deep cut on her arm, उसकी बाहों में एक गहरा घाव, कटे का निशान, गहरा घाव भी हो गया था। She did not complain before because she did not want to worry her father. तो वह किसी से उस जहाज में किसी से शिकायत नहीं की कि मुझे चोट लगा है, क्योंकि उस संकट की घड़ी में वो नहीं चाहती थी कि उसके पिताजी जो सबके जीव को बचा रहे हैं, प्राण को बचा रहे हैं, उनको किसी प्रकार का मुसीबत हो। Worry her father when he was trying to save them all, जो कि उन सबको बचाने की कोशिश कर रहे थे लहर के दौरान, तो किसी से शिकायत नहीं। क्वेश्चन नंबर 5 आइए, write central idea, write central idea about the poem Voice of the Rain. बहुत important poem Voice of the Rain, जिस पर सेंट्रल आइडिया आपको लिखना। आइए इसको चेक कर लेते हैं। Central idea Voice of the Rain. The poem Voice of the Rain is composed by Walt Whitman के द्वारा यह लिखा गया है। यह जो पोएम है, this is conversation between rain and the poet. तो इस कविता में वार्तालाप हो रहा किसके किसके बीच, वर्षा के बीच और ये कवि के बीच। The poet ask to the slowly falling rain, तो धरती पर आहिस्ता आहिस्ता गिरती हुई वर्षा से ये जो कवि है वो पूछता है कि that who are you, आखिर तुम कौन हो, तुम कौन हो। The voice of the rain answered, और वर्षा की जो आवाज़ है वो जवाब दी। क्या जवाब दी?
I am poem of the earth, मैं धरती की कविता हूँ महोदय। I am poem of the earth. I always to go to the sky without touch of the earth and sea. मैं उस धरती और अथाह सागर को छुए बगैर सदैव आकाश की ओर जाती हूँ, ऊपर की तरफ। I change my form, मैं अपने रूप को भी बदलती हूँ। I change my form but ever the same, लेकिन मैं वही हूँ जिसे आप जानते हैं। I give life to the earth living, मैं धरती के प्राणियों को जीवित करती हूँ, उनको जीवन देने के लिए आती हूँ, जिलाती हूँ। एंड मेक देम प्योर, और उनको पवित्र करती हूँ। एंड ब्यूटीफुल, और उनको सुंदर बनाती हूँ। In the last the poet compares his heart song like the rain cycle. अंततोगत्वा जो कवि हैं वो अपने हृदय की उस सुर को, आवाज़ को उस रेन साइकिल से तुलना करते हैं, वर्षा से तुलना करते हैं। So thanks.